Welcome to my channel Academy, this is Himanshu. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं कुछ और फार्मा रिगार्डिंग वैकेंसीज के बारे में। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, फार्मा रिगार्डिंग जितने भी आपकी नोटिफिकेशन अपडेट आती है, news update, vacancy update, video lecture, study regarding सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, औषधि विशेषज्ञ मतलब कि ड्रग एनालिस्ट की वैकेंसी आई है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में। यहाँ पे इस वैकेंसी के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे कि क्या इसकी एलिजिबिलिटी रहने वाली है और क्या इसका क्वालिफिकेशन रहने वाला है। ठीक है जी, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि Madhya Pradesh public service commission MPPSC में यहाँ पे वैकेंसी है। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं requirement advertisement for food analyst और ड्रग एनालिस्ट की वैकेंसी है। ठीक है जी, खाद्य विशेषज्ञ और ड्रग यानी कि दवा औषधि विशेषज्ञ की वैकेंसी है। तो स्टार्ट देख आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि इसकी जो स्टार्टिंग डेट है वो 25/1/2023 से स्टार्ट हो चुका है और इसकी लास्ट डेट जो है वो 24/2/2023 जो है वो रहने वाली है। अब बात आती है सर एडवर्टीजमेंट के बारे में, तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट आपके सामने खुला हुआ नजर आएगा जो कि हिंदी भाषा में लिखा हुआ है। ऑनलाइन एप्लीकेशन जैसे कि मैंने आपको बताया चौबीस दो दो हज़ार तेईस तक जो है इसकी लास्ट डेट है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बेसिकली इसकी एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो मैंने आपको बता दिया। आयु गणना के हिसाब से क्या लिखा हुआ है, शुल्क संबंधित जो है वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है। हम सीधा चलेंगे इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में ना, शैक्षणिक योग्यता के बारे में चलेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऊपर जो दे रखा है वो खाद्य विशेषज्ञ के लिए मतलब कि फूड एनालिस्ट के लिए लिखा हुआ है और नीचे सेकंड नंबर पे आप देख पा रहे हैं औषधि विशेषज्ञ यानी कि ड्रग एनालिस्ट के लिखा हुआ है। देखिए कुछ ही दिनों पहले एमपी पीबी में यहाँ पे भी वैकेंसी जो ड्रग इंस्पेक्टर की आपकी और ड्रग एनालिस्ट की वैकेंसी आई थी और इसका एग्जामिनेशन जो है 10/2/2023 को होने वाला था। तो इसके रिगार्डिंग जो भी जब भी कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी वो भी मैं आपको तुरंत ही पहुंचाने की कोशिश करूंगा। उसी के बीच में यहाँ पे एक और वैकेंसी आई है और ये वैकेंसी में क्या एलिजिबिलिटी देख पा रहे हैं आप, आयुर्विज्ञान या विज्ञान, फार्मास्यूटिकल साइंस, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में स्नातक यानी कि graduate graduation in pharmacy, B pharma candidate जो है यहाँ पे एलिजिबल है। और करके यहाँ पे लिखा हुआ है मतलब कि औषधि परीक्षण में कम से कम पांच वर्ष का आपका अनुभव जो है वो यहाँ पे एडिशनल मांगा गया है। किस किस में देखिए, अधिनियम औषधि ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 के अनुरूप है ना, नियुक्त शासकीय विशेष जो है वो होना चाहिए और दोबारा प्रयोजन अनुवादित संस्थान प्रयोगशाला जो है वो ये होना चाहिए। ठीक है जी, अब देखिए यहाँ में क्या लिखा हुआ है कि या फिर तो ये होना चाहिए आपका बी फार्मा विथ आपको five year five year experience होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए आयुर्विज्ञान, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री या फार्मेसी में आपकी जो है बी फार्मा कंप्लीट होनी चाहिए।
और इसी के साथ जो है आपका यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऐसे प्रयोजन में केंद्रीय और सर, आ, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त अधिसूचित में कोई संसद अहिता जो है आपकी होनी चाहिए, ठीक है जी। तो इन दोनों के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। या करके एक और चीज लिखी हुई है, institute of chemist India analyst of drug and pharmaceutical के एक विषय में साथ एसोसिएट डिप्लोमा की परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए। ये सारी क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पे मांगी है। और करके एक और लिखा हुआ है, देखिए, उपरोक्त स्नातकोत्तर उपाधि या डिप्लोमा प्राप्त करने के पश्चात कम से कम तीन वर्ष का औषधि परीक्षा अनुभव जो है प्रयोगशाला से, जिसका नियंत्रण अधिनियम औषधि एंड प्रसाधन अधिनियम 1948 के, अ, 1940 के अनुरूप होना चाहिए, ठीक है। और ऐसे व्यक्ति की औषधि विशेषज्ञ नियुक्त किया जा रहा है जिसका कि कोई भी खुद का मैन्युफैक्चरिंग का प्लांट जो है वो नहीं होना चाहिए। बट ऑब्वियसली बात है, अगर आप ड्रग एनालिस्ट का काम कर रहे हैं तो आपका खुद का कोई एनालिसिस के लिए ड्रग का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है वो नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए, रोजगार पंजीकरण के रिगार्डिंग कुछ जो एलिजिबिलिटी यहाँ पे लिखी गई है और इसके रिगार्डिंग जो है मध्य प्रदेश शासन सेवा कार्यरत मध्य प्रदेश मूल निवासी जीवित रोजगार पढ़ना, ये सारी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन के साथ जो योग्यताएं जो है वो यहाँ पे लिखी हुई है। परीक्षा का केंद्र तथा प्रवेश यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, नियमानुसार जो है परीक्षा का केंद्र जो स्वीकार किया जाएगा ये सारा लिखा है। परीक्षा के नियम जो है वो भी यहाँ पे क्रम वाइज लिखे गए हैं। तो अब बात आती है कितनी क्या कुछ वैकेंसी है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, सेकंड नंबर पे आप देख पा रहे हैं औषधि विशेषज्ञ में आपकी टोटल जो वैकेंसी है सात है, जिसमें कि तीन यूआर की है, एक एससी की है, एसटी की एक है, ओबीसी की दो पोस्ट है, टोटल मिला के आपकी सात पोस्ट है रहने वाली है, ठीक है जी। बाकी सारी जो रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। औषधि विशेषज्ञ विभाग का नाम लोक एंड लोक स्वास्थ्य परिवार कल्याण मध्य प्रदेश शासन, स्थायी रूप से है, परमानेंट जॉब है और वेतन जो है इसका एक अच्छा लेवल सैलरी यहाँ पे रहने वाला है। मुख्य आपका वर्क क्या रहेगा, औषधि एंड प्रसाधन सामग्री की जांच करना और करवाना, ठीक है जी। तो ये सारा सब कुछ जो है यहाँ पे लिखा हुआ है। तो जो भी स्टूडेंट एलिजिबल है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि एक अच्छे सैलरी पैकेज देके आपको लिख रहा है कि यहाँ पे एक अच्छे लेवल की और अच्छी पोस्ट की ये वैकेंसी रहने वाली है। बाकी सारी रिक्वायरमेंट यहाँ पे लिखी हुई है, इसकी लिंक जो है डायरेक्टली मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और हमारे वेबसाइट पे भी आपको इसकी लिंक जो है वो मिलने वाली है। चलिए, तो कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ऐसे ही informative pharmacy update, news update, vacancy update, video lectures के लिए। Keep watching, stay tuned.